Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएससी के लैब एग्जामिनेशन से रिलेटेड डिफरेंट रीजनल सेंटर से आए हुए अपडेट के बारे में। तो सबसे पहले चलते हैं हम जोधपुर रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे और देखते हैं वहाँ पर क्या है अपडेट। हम यहाँ पर आ चुके हैं जोधपुर रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे, आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको आना है न्यूज़ एंड इवेंट सेक्शन में, जहाँ पर फिफ्थ ऑफ मार्च को ये अपडेट किया गया है BSc practical schedule and learners detail for TE December 2020। आपको इस पर क्लिक करना होगा। नो मोर पर जब आप क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया जाएगा दूसरे पेज पे, क्लिक फॉर मोर डिटेल्स। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा और ये मेरे पास ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुकी है बीएससी के प्रोग्राम्स के स्टूडेंट के लिए। सबसे पहले यहाँ पर डेट शीट लगाई गई है और इसके बाद नोटिस और उन स्टूडेंट्स की लिस्ट यहाँ पर दे दी गई है जिन स्टूडेंट को एग्जामिनेशन देने जाना है। एक और चीज़ की अगर आपका नाम इस लिस्ट के अंदर नहीं है और अगर आप जोधपुर रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हो तो आप अपने रीजनल सेंटर को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Enrolment number, examination centre, exam का एड्रेस यानी कि कहाँ जाकर के आपको एग्ज़ाम देना है, स्टूडेंट के नेम और कोर्सेज यहाँ पर क्लियरली लिखे हुए हैं, तो आप जाकर के इसमें चेक कर सकते हो। एक और चीज़ की जोधपुर रीजनल सेंटर की तरफ से तीन एग्ज़ाम सेंटर जो हैं वो यहाँ पर चिन्हित किए गए हैं। आप देख सकते हो सबसे पहले कुचामन कॉलेज है, कुचामन सिटी का। इसके बाद गवर्नमेंट पीजी कॉलेज है सिरोही में, यहाँ पर आपको एग्ज़ाम देने जाना है स्टूडेंट्स को। और इसके बाद महिला पीजी महाविद्यालय जोधपुर। तो ये तीन रीजनल, तीन एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं जो जोधपुर रीजनल सेंटर के द्वारा सेलेक्ट किए गए हैं। अब चलते हैं दूसरे रीजनल सेंटर पे और वहाँ के अपडेट के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर हम आ चुके हैं मुंबई के रीजनल सेंटर की ऑफिशियल वेबसाइट पे और आप यहाँ को नीचे सेक्शन में नहीं जाना है, न्यूज़ एंड इवेंट वाले ऊपर में ही आपको अबाउट अस वाले सेक्शन में दिख जाएगा। यहाँ पर आपको वाइवा दिसंबर 2020 आपको यहाँ पर क्लिक करना है, जिसके बाद ये देखिए आपको एक नए पेज पे डायरेक्ट किया गया है और यहाँ पर आपको मार्च में जो होने वाला practical है, स्टूडेंट के practical की एग्जामिनेशन है, उसके बारे में डिटेल दी हुई है। इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो बीएससी के लिए एक अलग से कॉलम है और बैच वाइज जो टेबल है वो जल्दी ही इस पर अपलोड कर दिया जाएगा, बैच वाइज टाइम टेबल। यहाँ पर एलिजिबल स्टूडेंट की लिस्ट अभी दी गई है ताकि स्टूडेंट्स अपने नाम को चेक कर सकें और अगर उनको उनका नाम नहीं है तो वो अपने रीजनल सेंटर में कांटेक्ट करके अपने नाम को ऐड करवा सके। तो मैं आपको यहाँ से ओपन करके दिखा देती हूँ कि किस तरीके का वो लिस्ट है। ये देखिए, ये वो लिस्ट है स्टूडेंट की और list of eligible students for term and practical exam December 2020, जिसका एग्जामिनेशन 22 मार्च से लेकर के 24 मार्च तक होने वाला है। बैच वाइज शेड्यूल जिस तरीके से मैंने पीछे कहा कि बहुत ही जल्दी इस पर डिस्प्ले करने की बात यहाँ पर कही गई है।
स्टूडेंट्स अपना नाम, अपने कोर्स, ईयर, रीजनल सेंटर का कोड और नाम भी देख सकते हैं अपना यहाँ पर जाकर के। जो भी स्टूडेंट्स हैं अपने नाम को यहाँ पर चेक कर लीजिए। कोर्स वाइज आपको यहाँ पर चेक करना होगा। जैसे C H E eleven L के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे जिन्हें एग्जामिनेशन देना है उनको इस तरीके से स्टैंजा बना रखा है। ये इलेवन एल वाले स्टूडेंट हैं, ये ट्वेल्व एल के स्टूडेंट्स हैं, ये C H E three L के स्टूडेंट हैं, C H E seven L के स्टूडेंट और यहाँ पर C H E eight L, L S C eleven L, इस तरीके से यहाँ पर इस तरीके से स्टूडेंट्स को उनके नाम के साथ, उनके कोर्स के साथ अरेंज कर दिया गया है ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम ना हो अपने नाम को ढूँढने में इस लिस्ट के अंदर। तो ये अपडेट है। इसके बाद अब चलते हैं थोड़ा सा लखनऊ की जो रीजनल वेबसाइट है वहाँ पर एक छोटी सी अपडेट आई हुई है, उसके बारे में देख लेते हैं। अब आप आ चुके हो लखनऊ के रीजनल सेंटर की ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पर आपको न्यूज़ एंड इवेंट सेक्शन में आना है, जहाँ पर चार मार्च को ये अपडेट किया गया है। Term and practical examination for lab course of BSc programme to be held on twenty second of March to twenty fourth of March twenty twenty one. इस पर यहाँ पर आपको इस तरीके से क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा जिससे आपको वो पीडीएफ डाउनलोड करना है और जो भी लखनऊ रीजनल सेंटर से रिलेटेड स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर इस पीडीएफ को पढ़ लेंगे। यहाँ पर वही सारी बातें लिखी हुई हैं जो पीछे की जो पीडीएफ हमने आपको एक्सप्लेन किए थे उसके अंदर लिखी हुई है। अब बात कर लेते हैं हम दिल्ली रीजनल सेंटर टू के स्टूडेंट के उनके गूगल फॉर्म के लिंक के बारे में कि लिंक तो आ चुका है उनके पास, लेकिन अभी तक दिल्ली रीजनल सेंटर टू के जो स्टूडेंट हैं उनके मेल पे कोई भी रिप्लाई नहीं आया है। तो जो दिल्ली रीजनल सेंटर टू के स्टूडेंट हैं उनके पास गूगल फॉर्म की लिंक तो है, लेकिन अभी तक उनके उन्होंने जब फॉर्म अपना फिल कर दिया इसके बाद कोई भी वहाँ से अपडेट नहीं आया है कि आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो इससे रिलेटेड अभी कोई भी अपडेट यहाँ पर नहीं डाली गई है आपके रीजनल सेंटर की वेबसाइट पे। लेकिन एक बात ज़रूर है कि अभी तक दिल्ली आर सी टू ने ये कंफर्म नहीं किया है कि जो आपका फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है वो क्या है। और हो सकता है कि इसी तरीके से ये गूगल लिंक प्रिपेयर किया गया हो जिसके अंदर कोई भी ईमेल पर लिंक नहीं आता हो, कोई भी ईमेल का रिप्लाई नहीं आता हो जिसके अंदर। तो आपको थोड़ा सा इंतज़ार करने की ज़रूरत है और आगे आने वाले दिनों में दिल्ली रीजनल सेंटर टू जो है लिस्ट भी अभी थोड़े दिनों में ही आप स्टूडेंट्स की देने वाला है जिसके अंदर आप अपने नाम को चेक कर पाएंगे। तो ये तो था आज का अपडेट जहां पर हमने Jodhpur regional centre, Mumbai regional centre, Lucknow regional centre और दिल्ली आर सी टू के बारे में जाना। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। कोई भी आपको क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।